नमस्कार, AjayaBharat देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ राजमोहन सिंह। rashtriy lok samta party में कुछ भी ऑल इज वेल नहीं है। कभी सुप्रीमो उपेंद्र कुशवाहा के करीबी रहे नागमणि ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। आपको याद दिला दें कि उपेंद्र कुशवाहा के करीबी रहे नागमणि को कार्यकारी अध्यक्ष पद से हटा दिया गया था क्योंकि उन्होंने Nitish Kumar की तारीफ की थी। तो अब नागमणि ने इस्तीफा दे दिया है, पार्टी के प्राथमिक सदस्यता को भी उन्होंने ना कह दिया है। इस खबर पे ज्यादा बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हमारे चैनल हेड अमित झा जी। सर, नागमणि बहुत करीबी रहे उपेंद्र कुशवाहा के, हालांकि उनकी आदत रही है इधर बदल की, और एक बार फिर उपेंद्र कुशवाहा को अलग थलग कुछ ना कुछ लग रहा है कि कुछ अलग थलग पड़ गए हैं।
नहीं, निश्चित रूप से देखिए उपेंद्र कुशवाहा के लिए झटका है नागमणि का अलग होना, लेकिन देखिए नागमणि कोई बहुत बड़ा फैक्टर नहीं है bihar के राजनीति के लिए।
नहीं।
आ, कभी वो Nitish Kumar के करीबी रहे थे, नीतीश सरकार में मंत्री थे, लेकिन लगातार नागमणि एक ऐसे राजनेता माने जाते रहे हैं कि लगातार उनकी महत्वाकांक्षाएं जो हैं राजमोहन वो बढ़ती गई हैं।
जी। जी। जी।
जब वो मंत्री थे तो उन्होंने लोकसभा के लिए टिकट मांगा था और अपने समर्थकों से जेडीयू पार्टी ऑफिस में आ, हंगामा करवाया था, टिकट की मांग करवाई थी।
हम्म।
उसके बाद जिस उसमें ललन सिंह जो प्रदेश अध्यक्ष थे उन्हें ये स्थिति नागवार गुजरी थी और उसके बाद उपेंद्र कुशवाहा को पार्टी छोड़ना पड़ा था, दूसरे पार्टी से टिकट लेना पड़ा था।
जी।
जिनका bihar में कोई जनाधार नहीं है, वो झारखंड के चतरा से भी एक बार चुनाव लड़ चुके हैं लेकिन बुरी तरह हारे हैं।
जी। तो मेरा सवाल सर यहाँ पे ये है कि उप, जो नागमणि है उन्होंने आरोप लगाया है टिकट बेचने को लेकर भी उपेंद्र कुशवाहा पर।
ये देखिए, इस तरह के आरोप लगाकर ही कोई व्यक्ति अलग होता है। अब इस आरोप में कितनी सच्चाई है नहीं है इसका फैसला हम नहीं, आप, आप नहीं कर सकते हैं।
जी।
लेकिन जब उन्हें नागमणि के नाराजगी का पीछे कारण क्या है, थोड़ा इसे समझने की कोशिश कीजिए राजमोहन।
जी।
चतरा से वो चुनाव लड़ना चाह रहे थे नागमणि, उन्हें ये उम्मीद थी कि झारखंड के चतरा से उन्हें टिकट मिलेगा, जब उपेंद्र कुशवाहा महागठबंधन में आएंगे तो उपेंद्र कुशवाहा उनके लिए सीट ला सकते हैं।
जी, झारखंड,
ले वही मैं कह रहा हूं।
लेकिन आरजेडी को मिली वो सीट तो।
और चतरा से आरजेडी के उम्मीदवार सुभाष यादव हैं, आ, जो काफी प्रबल उम्मीदवार माने जा रहे हैं और, और Lalu Yadav का सुभाष यादव के नाम पे डिटो है कि वही चुनाव लड़ेंगे।
जी। हम्म।
तो ऐसे में नागमणि के हाथ से वो सीट जाती दिख रही है। उसके बाद वो यह भी चाह रहे थे कि उनकी पत्नी जहानाबाद से चुनाव लड़े, यह भी महत्वाकांक्षा नागमणि की पूरी होती नहीं दिख रही थी महागठबंधन के अंदर में।
अच्छा, सही बात।
हालांकि उपेंद्र कुशवाहा लगातार यह प्रयास कर रहे थे, लेकिन जिस समय Nitish Kumar के करीब वो आए और उन्होंने मन से तारीफ की, मीडिया में बातचीत की कि हाँ Nitish Kumar का पहला कार्यकाल जो है वो अच्छा था, तभी ये समझ में आ गया था कि नागमणि अब एक स्पेस खोज रहे हैं उपेंद्र कुशवाहा को छोड़ने का, महागठबंधन से निकलने का। और Nitish Kumar के सामने मजबूरी आज के डेट में ये है कि Nitish Kumar भी नागमणि की राजनीति को कभी उन्होंने पसंद नहीं किया है।
आ? लेकिन Nitish Kumar के सामने मजबूरी क्या है, जरा इसे समझने की कोशिश कीजिए। मंजू वर्मा आज के डेट में
हम्म। चूंकि ब्रजेश ठाकुर वाला कांड हुआ, बालिका सुधार गृह वाला।
ब्रजेश ठाकुर वाला कांड हुआ, मंजू वर्मा के जेल जाने से ये लग रहा है आ, कि कहीं ना कहीं कुशवाहा वोट बैंक जो है नाराज होगा Nitish Kumar से।
जी।
मंजू वर्मा ने जो एक ऑरा क्रिएट किया है, लगातार जो बयान दिया है कि कुशवाहा समाज को टारगेट किया गया है, Nitish Kumar की पुलिस ने कुशवाहा,
बिल्कुल। Nitish Kumar ने कल वहां उद्घाटन भी किया था, शहीद जगदेव की मूर्ति पे अनावरण किया था।
उसके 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 बाद Nitish Kumar क्या करते हैं, जरा इसे समझने की कोशिश कीजिए। कुशवाहा समाज की बैठक करते हैं, अपने युवा नेताओं को बुलाते हैं, उसके बाद भगवान सिंह कुशवाहा को की ज्वाइनिंग होती है, RLSP को एक तरह से तोड़ा जाता है कि एक मैसेज ना जाए कि कुशवाहा वोट बैंक जो है वो महागठबंधन के तरफ है और ना कि एनडीए के तरफ।
जी।
तो ये कुशवाहा वोट बैंक काफी मायने रखता है bihar की राजनीति में।
नहीं तो मेरा सर ये सवाल था, जैसे अरुण कुमार ने पार्टी छोड़ी RLSP, इसके बाद सुधांशु शेखर हो गए, ललन पासवान हो गए, तो कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा ठीक चुनाव से पहले अपने साथियों को खोते हुए दिख रहे हैं, तो कहीं अलग थलग तो नहीं पड़ते हुए जा रहे हैं?
नहीं, उसमें कहीं कोई शक नहीं है कि उपेंद्र कुशवाहा की स्थिति अब कमजोर होगी महागठबंधन के अंदर में।
जी।
देखिए, अगर उपेंद्र कुशवाहा के साथ उनके पार्टी के तमाम नेता रहते तो कहीं ना कहीं सीट बार्गेन उस स्थिति में कर सकते थे उपेंद्र कुशवाहा।
हम्म।
अब Lalu Yadav पूछेंगे कि अगर आपको तीन से चार सीट चाहिए तो किसके लिए चाहिए भैया, उम्मीदवार कौन है?
किसके लिए चाहिए? सही बात।
आ? उपेंद्र कुशवाहा एक उम्मीदवार हो सकते हैं, आ? माधव आनंद एक उम्मीदवार हो सकते हैं, क्योंकि माधव आनंद जो है उपेंद्र कुशवाहा के करीब माने जाते रहे और यह भी कहा जाता है कि RLSP के फाइनेंसर हैं वो।
जी।
आ? लेकिन उसके अलावा कौन से उम्मीदवार? तो यहां पर Lalu Yadav एक सवाल उपेंद्र कुशवाहा से जरूर कर सकते हैं।
जी।
लेकिन नागमणि का जाना एक झटका मैं नहीं मानता हूं कि ये नागमणि की आदत रही है। अगर उन्हें टिकट मिल जाता तो उपेंद्र कुशवाहा के शोकॉज नोटिस करने के बाद भी वो पार्टी बने, बने रहते।
अच्छा।
लेकिन कहीं ना कहीं भगवान सिंह कुशवाहा का जाना या RLSP का बिखरना, ये कहीं ना कहीं घाटे का सौदा है और घाटे का सबब है उपेंद्र कुशवाहा के लिए। लेकिन इससे ये आप नहीं कर सकते हैं कि एकदम कुशवाहा वोट बैंक जो है नागमणि के जाने के बाद एनडीए की ओर चला जाएगा, Nitish Kumar के पाले में चला जाएगा। और यह भी उम्मीद जताई जा रही है। अब देखिए कि नागमणि जो है, अब जाहिर सी बात है कि जिस तरह से उन्होंने Nitish Kumar की तारीफ की है और आज के डेट में Nitish Kumar की मजबूरी बन गई है कि कुशवाहा वोट बैंक को कहीं ना कहीं साधा जाए, तो उम्मीद यही की जा रही है कि नागमणि जो है कुछ दिनों के बाद जेडीयू ज्वाइन करेंगे।
जी। बिल्कुल, तो नागमणि के जेडीयू ज्वाइन करने की हमारे चैनल हेड अमित झा ने अटकलें लगाई हैं और देखा जा रहा है कि सियासी समीकरण बदल रहे हैं और साथ ही लोकसभा चुनाव की करीब नज़दीक है, इसलिए उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी और इसके पहले जीतन राम manjhi की पार्टी में टूट से महागठबंधन के लिए चुनौतियां बढ़ गई है। एक तरफ कांग्रेस के उम्मीदवार शिवहर हो गया, मुंगेर हो गया, या आप दरभंगा की बात कर ले, यहाँ अगर कांग्रेस अपने उम्मीदवार खड़े कर रही तो इसके इससे भी कहीं ना कहीं महागठबंधन जो है उसमें कांग्रेस की भी एक अलग दूरी बनती दिखाई दे रही है। तो तमाम खबरों के लिए आप बने रहे AjayaBharat के साथ। नमस्कार।